शुक्रवार 29 सितंबर 2023 का दिन आपके लिए कैसा रहेगा आज आपके जीवन में क्या-क्या परिवर्तन हो सकता है आज आपके सितारे क्या कहते हैं मेश राशी मन में शांती एवं प्रसनता रहेगी पारिवारिक जीवन सुख में रहेगा परन्तु स्वास्थय का ध्यान रखे आए में कमी आ सकती है नौकरी में कठिनाईयों का सामना करना पड़ सकता है लेखानादि बौधिक कारियों में व्यस्तता बढ़ सकती है धर्मकर्म में रुची बढ़ेगी आत्मविश्वास में व्रिधी होगी स्वास्थय के प्रती सचेत रहे शैक्षिक कारियों में सफलता मिलेगी बाचीत में संतुलन बना कर रखे ग्यर्थ के विवादों से बच कर रहे व्रिश राशी वानी पर नियंत्रन रखे कारोबार में यात्रा लाभप्रद रहेगी परिवार में शांती बनाए रखने के प्रयास करे लाभ के अवसर मिलेंगे मित्रों का सहयोग मिलेगा नौकरी और कार्यक्शेट्र में कुछ दिकते आ सकती है परिश्रम अधिक रहेगा शैकेखिक कारियों में व्यमधान आ सकते है अधिक परिश्रम के बावजूद सफलता संदिक्थ है आई की स्थिती में सुधार होगा लंबी यात्रा पर जाना हो सकता है यात्रा सुखद रहेगी भाईयों से वैचारिक मतनेद हो सकते हैं मिथुन राशी कला या संगीत में रुची बढ़ सकती है शैक्षिक कार्यों में व्यवधान आ सकते हैं माता के स्वास्थय का ध्यान रखें मन परेशान हो सकता है कारोबार में यात्रा लाभप्रद रहेगी किसी कार्य को लेकर मन में उतार-चढ़ाव के भाव रहेंगे भवन के रखरखाव पर खर्च बढ़ सकते हैं शने रुष्टा शने तुष्टा की स्थिती हो सकती है पारिवारिक जीवन सुख में रहेगा अनियोजित खर्चों में व्रिध्धी होगी मित्रों का सहयोग मिलेगा कर्क राशी आत्मसन्यत रहें ग्यर्थ के क्रोध एवं वाद्विवाद से मन परिशान रहेगा किसी राजनेता से भेंट हो सकती है कारोबार का विस्तार होगा माता-पिता से धन प्राप्थ हो सकता है परिवार की जिम्मेदारी बढ़ सकती है वाहन के रखरखाव पर खर्च बढ़ सकते हैं आत्मविश्वास से लवरेज रहेंगे परन्तु अति उत्साही होने से बचे पारिवारिक जीवन सुख में रहेगा संतान को कष्ट होगा पिता का सानिध्य एवन सहयोग मिलेगा सिंह राशी क्रोध के अतिरेग से बचे बाक्चीत में संतुलित रहें भवन सुख में वृध्धी हो सकती है मातापिता का सानिध्य मिलेगा परिवार में धार्मिक कार्य हो सकते हैं कारोबार में वृध्धी होगी परन्तु यथानुरूप लाब नहीं दिखाई देगा मन में नकारात्मक विचारों का प्रभाव रहेगा कार्यक्षेत्र की परिस्थितियों में सुधार होगा मित्रों का सहयोग मिलेगा भाईयों के सहयाद से कारोबार में तरक्की के अफसर मिल सकते हैं व्यर्ध की चिंताओं से निराशा के भाव रहेंगे कन्या राशी, आत्म विश्वास तो बहुत रहेगा, परंतु सन्यत रहे, अपनी भावनाओं को वश में रखे, परिवार का साथ मिलेगा, नौकरी में स्थान परिवर्दन की सम्भाबना बन रही है आत्म सन्यत रहे, क्रोध के अतिरेक से बचे, किसी मित्र के सहियोग से कारोबार में कुछ नया कर सकते हैं बाणी में सौमेता रहेगी, किसी रुके हुए धन की प्राप्ती हो सकती है जीवन साथी को स्वास्थ्य विकार हो सकते हैं लाभ में वृध्धी होगी तुला राशी धैर्य शीलता में कमी आ सकती है आय में कमी एवन खर्च अधिक की स्थिती हो सकती है कारोबार में विस्तार के लिए निवेश कर सकते हैं किसी मित्र से धन की प्राप्ती हो सकती है मान सिक शान्ती रहेगी आत्म विश्वास भरभूर रहेगा प्रतीश रधाभाव रहेगा शैक्षिक कारियों के सुखत परिनाम मिलेंगे ब्रिश्चिक राशी आत्मविश्वास से लब्रेज रहेंगे परंतु उट्साही होने से बचें मानसिक शांती के लिए प्रयास करें कार्यक्षेत्र में परिश्रम अधिक रहेगा कारोबार में लाब के अफसर मिलेंगे नौकरी में तरक्की के मार प्रशस्त होंगे कार्यक्षेत्र में व्रिध्धी होगी धन की स्थिती में सुधार होगा मित्रों से विवाद की स्थिती से बचें आए में व्यगधान एवं खर्चों में वृद्धी की स्थिती रहेगी शिक्षा के लिए विदेश यात्रा पर जाना हो सकता है धनुराशी मानसिक शान्ती रहेगी परंतु सन्यत रहे व्यर्थ के क्रोध एवं जगडों से बचें परिवार का साथ मिलेगा मानसम्मान की प्राप्ती होगी शैक्षिक कारियों पर ध्यान दें कठिनाया आ सकती है शैक्षिक या बौध्धिक कारियों में सम्मान की प्राप्ती हो सकती है किसी मित्र से वस्त्र उभार में प्राप्त हो सकते है बातचीत में बाणी पर मियंत्रन बना कर रखे, बाणी में कठोरता का प्रभाव हो सकता है, आई की स्थिती में सुधार होगा मकर राशी, मन में आशानिराशा के भाव रहेंगे, जीवन साथी के स्वास्थ्य का ध्यान रखें, पारिवारिक जीवन कष्ट में रहेगा, रहनस्हन अव्यवस्थित रहेगा, मित्रों का सहयोग मिलेगा, पारिवारिक जीवन में शांती रहेगी, शैक्षिक कार्यों में परिश्रम अधिक करना होगा। नौकरी में यात्रा पर जाना हो सकता है। शैक्षिक कारियों के सुखत परिनाम मिलेंगे। कारोबार में वृध्धी होगी। किसी मित्र का सहयोग मिल सकता है। परिवार में सदव्यवहार बना कर रखे। व्यर्थ के वाद्विवाद से बचने का प्रयास करे। धन की स्थिती मजबूत होगी। आत्मविश्वास में कमी आएगी। घर परिवार में धारमिक कार्य होगे। किसी धारमिक स्थान की यात्रा पर जाने के कार्यक्रम बन सकते हैं। खर्चों में कमी आएगी। अपना दैनिक राशिपर जानने के लिए रिप्या हमारे चैनल पूल ले शेयर और सब्सक्राइब करें धन्यबाद